नमस्कार, आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT और मैं हूं आपके साथ Kulwant Singh. चुनाव चुनाव चुनाव, सर जिधर जाएं उधर चुनाव की जो है बात चल रही है और चुनावी नेताओं यानी कि जो चुनाव लड़ रहे हैं उन नेताओं के इंटरव्यू भी कर रहे हैं। इसी बीच हम लोग पहुंचे हैं करनाल, क्योंकि करनाल लोकसभा का पूरे देश में इस बात को लेकर रोला मचा हुआ है कि यहाँ पर पूर्व मुख्यमंत्री चुनाव लड़ रहे हैं और कांग्रेस से दिव्यांशु बुद्धिराजा, जेजेपी से देवेंद्र कादियान और मराठा जी, ये चारों जो हैं चुनाव लड़ रहे हैं। इसी बीच बात करते हैं, मेरे साथ akarshanuppal हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, आप भली भांति जानते होंगे, इनसे बातचीत करते हैं। उप्पल साहब, क्या हाल है?
ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ।
मैं भी ठीक। अ, चुनाव को लेकर बड़ा शोर गुल मचा हुआ है, चुनाव की बात करेंगे, बाकी बातें बाद में करेंगे। माहौल क्या बना हुआ है आपकी नज़र में?
माहौल तो कुलवंत जी, सबसे पहले तो आप आए ibn24 के ऑफिस में, हमारे पास आए, आपका बड़ा स्वागत है पानीपत के, और जो भी लोग आई, VOICE OF PANIPAT देखते हैं उन सभी का बहुत बहुत स्वागत है करनाल की धरती पर आपके द्वारा। चुनाव का माहौल तो ऐसा है कि देखिए, हर जगह वोटिंग प्रतिशत घट रहा है, सभी लोग नोट कर रहे हैं, और वोटिंग प्रतिशत घटना लोकतंत्र में कोई अच्छा साइन नहीं माना जा सकता। तो ऐसे में अभी वोटर साइलेंट है, बहुत ज़्यादा बोलने की स्थिति में नहीं है। इसको आप डर भी कह सकते हैं या ये भी कह सकते हैं कि लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि माहौल किसका बनता है, क्योंकि चुनाव एक्चुअल में अभी बना ही नहीं है, चुनाव बनना अभी बाकी है, तो ये कह सकते हो कि पिक्चर अभी बाकी है।
हम्म। हम्म। हम्म, अभी कांग्रेस की बात करें, कांग्रेस बूम कर रही है, हुड्डा साहब खुश नजर आ रहे हैं। पहले इस बात को लेकर खुश हैं कि मतलब लोकसभा में जो टिकटें बटी उनकी मर्जी से बटी।
हम्म।
उसके बाद दूसरी खुशी है कि तीन निर्दलीय विधायक जो हैं वो अपने पाले में ले आए।
हम्म।
लगता है कि हुड्डा साहब बूम कर रहे हैं।
देखो, मैं जो कल हैपनिंग हुई है जिसमें तीन निर्दलीय विधायकों ने समर्थन दिया कांग्रेस को, मैं इसको एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी मानता हूँ। आप सोचिए कि जब बीजेपी के अंदर अरविंदर सिंह लवली दिल्ली से जाते हैं तो बीजेपी इसको किस तरह से प्रेजेंट करती है।
हम्म।
वो कहती है कि देखिए, चुनाव के दिनों में भी नेता हमारी पार्टी में आ रहे हैं, जबकि वो एक प्रदेशाध्यक्ष थे।
हम्म।
दिल्ली में कांग्रेस की स्थिति कोई बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन हरियाणा में तीन ऐसे विधायक जिनका समर्थन सरकार को था, उनका कांग्रेस को समर्थन देना, मुझे तो ऐसा लगता है कि ये बीजेपी के लिए खतरे की घंटी है। हालांकि फिलहाल सरकार अल्पमत में है, खतरे में नहीं है, क्योंकि बीजेपी को ऐसा लगता है कि जो दो निर्दलीय विधायक है, एक एचएलपी का विधायक है और उसके अलावा जो जेजेपी के विधायक है, वो उनको समर्थन करेंगे। लेकिन मैं इसको एक बड़ी एक्टिविटी मानता हूँ। ये हरियाणा के चुनाव में एक माहौल कांग्रेस में पक्ष में के, कांग्रेस के पक्ष में बनाने का एक माहौल ज़रूर तैयार करेगी।
लेकिन करनाल की बात करें, अभी करनाल में थोड़ी देर पहले कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जिला परिषद के जो मेंबर हैं वो बीजेपी का साथ छोड़ गए, तीन निर्दलीय विधायक, एक चौथा भी तैयार हो रहा है।
हम्म।
और उधर आज दुष्यंत चौटाला ये कह रहे हैं कि, अ, समर्थन मांगे तो हम समर्थन देने को तैयार भी हैं। हुड्डा साहब कह रहे हैं लिख के दो।
आपको लगता है कि अभी तो अल्पमत में है, राज्यपाल के ऊपर है ये सारी चीज़ें, राज्यपाल कर सकते हैं, कोई बात कर सकते हैं। लगता है कि अल्पमत से निकलकर सरकार जो है गिरने की स्थिति में आ सकती है।
मैंने आपको बताया ना, जो कल की एक्टिविटी है ये बहुत बड़ी एक्टिविटी है। इसी एक्टिविटी की वजह से आज जिला परिषद वाला हुआ, इसी एक्टिविटी की वजह से और भी विधायक है जो सोचेंगे कि भी, क्योंकि 10 साल की बीजेपी की एंटी इनकम्बेंसी है, माहौल कांग्रेस के पक्ष में धीरे धीरे बन रहा है।
हम्म।
अगर कांग्रेस का आपसी टकराव दूर होता है तो जाहिर तौर पर इसका लाभ आने वाले विधानसभा चुनावों में मिलेगा।
हम्म।
आज की तारीख में जो हमने हरियाणा का सर्वे किया, मैं स्थिति पाँच पाँच की देखता हूँ कि पाँच पर बीजेपी, पाँच पे कांग्रेस।
हम्म।
ये कल तक की एक्टिविटी की बात है।
हम्म।
कल के बाद अब जिस तरह का माहौल बन रहा है, अब जिस तरह से देखिए, ये राजनीति में क्या होता है, राजनीति में उफान और तूफान ये बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। तो अब दस साल हो चुके हैं, जैसे एक तूफान आया था सारे कांग्रेस के लीडर बीजेपी में चले गए थे।
हम्म। हम्म।
अब ऐसा तूफान आने की संभावना है कि जो जो बीजेपी में गए थे या जो बीजेपी वाले हैं वो कांग्रेस की तरफ जा सकते हैं। तो ये 25 मई को जो चुनाव है उससे पहले मुझे लगता है कि एक बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम हरियाणा में होने वाला है। हमें भूलना नहीं चाहिए कि 2009 में जब कांग्रेस के पास विधायकों की कमी थी तो किस तरह से हरियाणा जनहित कांग्रेस के विधायक तोड़कर हुड्डा साहब अपने साथ ले गए थे। तो ऐसी स्थिति मुझे लग रहा है कि हुड्डा साहब कुछ गेम बनाने की कोशिश करेंगे।
अच्छा, आप सीएम सिटी, दो दो सीएम यहाँ से हैं, पहले पूर्व सीएम अब दोबारा सीएम जो है यहाँ से हैं।
हम्म। हम्म।
पूर्व सीएम को टिकट देना पार्टी की, कहीं ना कहीं क्या लगता है कि पार्टी के पक्ष में रहा या पार्टी के खिलाफ ये चीज़ें जाएंगी?
हम्म।
क्योंकि अभी जहाँ भी हम चुनाव प्रचार में देख रहे हैं, गांव की बात करें खासकर, मनोहर लाल का बड़ा विरोध जो है हो रहा है,
हम्म। बीजेपी का, जेजेपी का, दोनों का हो रहा है।
दोनों का हो रहा है, ठीक है, दोनों का हो रहा है।
यानी पर्टिकुलर ऐसा नहीं है कि मनोहर लाल खट्टर का विरोध हो रहा है, बीजेपी जेजेपी से जो भी जा रहा है सबका विरोध हो रहा है।
मैं मैं करनाल लोकसभा की बात कर रहा हूँ।
हाँ बिल्कुल ठीक है।
करनाल लोकसभा भी जेजेपी का विरोध नहीं है, अभी जेजेपी का वो देवेंद्र कादियान जो है अभी आया भी नहीं, मनोहर लाल जी का विरोध जो ज़्यादा हो रहा है।
हम्म। हम्म।
आपको क्या लगता है कि टिकट देना बीजेपी ने अच्छा स्टेप उठाया है या कहीं ना कहीं बीजेपी के खिलाफ खिलाफ जा रहा है?
कुलवंत जी, जिस दिन मैंने इस खबर को ब्रेक किया था कि सरकार, जो हरियाणा सरकार है, जेजेपी का समर्थन भी छोड़ रही है, राज्यपाल के पास चिट्ठी जाने वाली और मुख्यमंत्री इस्तीफा दे रहे हैं, उस दिन लोग कह रहे थे कि akarshanuppal तो पता नहीं कैसी कैसी खबरें चला रहा है।
हम्म।
शायद उस दिन मेरी आपकी बात भी हुई थी, करनाल के भी बड़े लीडरों ने बोला ये जो स्टेप है चुनावों से पहले ये बीजेपी के अगेंस्ट जाएगा।
हम्म।
अगर मुख्यमंत्री बदलना था, मनोहर लाल खट्टर जी को लोकसभा का टिकट देना था, तो इसके लिए टाइमिंग थी छः महीने पहले, आठ महीने पहले, ताकि स्थिति को कंट्रोल कर लिया जाता। बीजेपी ने ये इतनी जल्दबाजी में फैसला लिया, मेरी समझ के हिसाब से, मेरी राजनीतिक समझ के हिसाब से, क्योंकि मैं भी राजनीतिक खबरों को काफ़ी नज़दीक से कवर करता हूँ, तो ये जो एक्टिविटी है मेरे हिसाब से छः महीने पहले, आठ महीने पहले होती तो स्थिति आज की ना होती। इस एक्टिविटी से लोगों के बीच में एक गलत मैसेज गया है। उसके बाद जो लोकसभा का टिकट दिया गया है, देखिए उस पर, उस टिकट के ऊपर कोई और अपना दावा जता रहा था, लेकिन वो टिकट मनोहर लाल खट्टर जी को मिल गया। अब खट्टर साहब से अगर लोग खुश थे तो उनको बदलने की हरियाणा में ज़रूरत नहीं थी। अगर खट्टर साहब से लोग नाराज़ थे तो आप लोकसभा में उसका फ़ायदा कैसे ले लोगे? यही कारण है कि आज अगर वो कहीं पर जाते हैं, आप देखिए कि बहुत सारे जो बीजेपी के नेता हैं वो इस समय चुप कर कर बैठे हैं, बीजेपी के साथ भी नहीं है, विरोध में नहीं है, उन्होंने ये नहीं कहा, लेकिन साथ नहीं है ये तो दिखाई दे रहा है। जो साथ नहीं है तो वो अंदर से तो कहीं ना कहीं विरोध है। जो पूर्व जिलाध्यक्ष हैं अशोक सुखीजा जी, उन्होंने भी विरोध दर्ज कराया। मनोज वधवा बीजेपी को छोड़कर चले गए। बीच में एक शमशेर सिंह नैन थे, उन्होंने इंडिपेंडेंट अपना पर्चा भर दिया था, हालांकि नामांकन वापस ले लिया जैसे ही नायब सिंह सैनी उनके घर पर गए। तो मैं इस एक्टिविटी को भी इस तरीके से देखता हूं कि राजनीतिक तौर पर मुझे लगता है कि बीजेपी ने मुख्यमंत्री जी को बदलकर एक बड़ी भूल की है, बड़ी गलती की है, क्योंकि नायब सिंह सैनी जब मुख्यमंत्री बने हैं तो लोगों की एक्सपेक्टेशन नहीं थी। लोग चाहते थे कि अगर खट्टर साहब सीट पर ना रहें तो अनिल विज को मुख्यमंत्री बनाया जाए। अगर अनिल विज मुख्यमंत्री बनते तो एज मिलता बीजेपी को, क्योंकि ये होता कि ठीक है एक ऐसे बंदे को लेकर आएंगे जो ऑन डिमांड थे मार्केट में, राजनीतिक मार्केट में। लेकिन एक एमपी को इस तरह से लेकर आना, लोगों के बीच में ये भी सुगबुगाहट रही कि क्या 40 एमएलए के अंदर एक भी बंदा ऐसा नहीं था जिसको सीएम बनाया जा सकता। तो मुझे ऐसा लगता है कि वो एक राजनीतिक भूल थी। मुख्यमंत्री जी को लोकसभा का टिकट मिला है, हमारी तरफ से उन्हें शुभकामनाएं हैं, लेकिन रिजल्ट बताएगा कि इस बार क्या होता है, क्योंकि करनाल का चुनाव बड़ा दिलचस्प है। कांग्रेस ने एक ऐसे लड़के को टिकट दिया जिसकी उम्र इकतीस साल है, और इकतीस साल की उम्र में जिस पार्टी में कोई जिलाध्यक्ष नहीं बनता, जिस पार्टी में कोई विधायक नहीं बनता, उसको एमपी का टिकट देना एक मुझे लगता है कि कहीं दूर की सोच है इसके पीछे।
अभी मैं आपकी बात से सहमत हूँ। दो तीन महीने में से ये जो घटनाक्रम हुआ, राजनीतिक उलटफेर हुआ, जो सारा नायब सिंह सैनी को बनाया जाना मुख्यमंत्री, जेजेपी से गठबंधन टूटना, कांग्रेस ये कह रही है कि ये सारा प्री प्लान है। जेजेपी बीजेपी के साथ मीटिंग करती है, वहाँ रात को सेटिंग होती है कि ऐसे हमने गठबंधन तोड़ना है, सीएम जो है दूसरा होगा, इससे जो लोग जो नाराज़ हो रहे हैं वो थोड़े से ठीक हो जाएंगे।
हम्म।
आपकी नज़र में जानना चाहूँगा कि ये जो गठबंधन टूटा, सैनी को मुख्यमंत्री बनाया, कुछ सोची समझी प्लानिंग थी जेजेपी की, बीजेपी की, आप क्या कहेंगे?
देखो, एक पत्रकार बड़ा सुलझा हुआ होता है और पत्रकार के ऊपर, पत्रकारिता के ऊपर लोग बड़ा विश्वास करते हैं। आपके चैनल को जितने लोग देखते हैं उन्हें शायद किसी नेशनल टीवी पे भरोसा ना हो, किसी अखबार पे भरोसा ना हो, लेकिन उन्हें ये भरोसा है कि कुलवंत जी मौके पर खड़े हैं, वो जो खबर दे रहे हैं, akarshanuppal इंटरव्यू दे रहे हैं, तो वो कोई ठीक बात करेगा। तो मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगा जो राजनीतिक समझ से परे हो। राजनीति में कुछ भी संभव है, जो आप कह रहे हैं वो हो भी सकता है इसके पीछे, क्योंकि देखिए शुरुआत में दोनों पार्टियां एक दूसरे को एक किस्म से डिफेंसिव मोड में थी, लेकिन आज की तारीख में जिस तरह से अजय चौटाला के खिलाफ देवेंद्र सिंह बबली ने बयान दे दिया कि उनका तो दिमाग ख़राब है, जैसे मुख्यमंत्री जी ने दुष्यंत चौटाला को कह दिया कि हम उनकी जांच करवाएंगे, अजय चौटाला ने कह दिया कि मनोहर लाल खट्टर है कौन, उनकी हैसियत क्या है, इस टाइप की जो बयानबाजी है उससे मुझे लगता है कि पहले जो भी बातचीत हुई हो, लेकिन आज की तारीख में दोनों में कहीं ना कहीं खटास है। और आज का जो दुष्यंत चौटाला का बयान है कि हम समर्थन देने को तैयार हैं, इससे ये लगता है कि पहले डील कुछ भी हो, लेकिन अब सबने भांप लिया है कि आने वाला समय किसका आ रहा है।
बीजेपी लीडर से मैं कल बात कर रहा था, उनको लाइव ले रखा था किसी मुद्दे को लेकर।
हम्म।
आ, उनके मुंह से वो दर्द निकल के आया बाहर कि मतलब बीजेपी वो बीजेपी नहीं रहेगी। अभी छः जो हैं दूसरी पार्टी यानी कि कांग्रेस से जो उम्मीदवार थे पहले उनको लेकर आई है बीजेपी, धर्म सिंह धर्म साथ हो गए।
सात, धर्मवीर सिंह भी तो साथ में है, सात हो गए। हम्म।
तो क्या पार्टी इन नौ सालों में दस सालों में अपने नेता तैयार नहीं कर पाई कि उनको जो है चुनाव लड़वाया जाए? अब यहाँ पर करनाल की बात करें, कितने थे लाइन में लगे हुए थे, उनको जो है टिकट मिल सकती है और तैयारी भी कर रहे थे, लेकिन ऐन वक्त पर उनको ये नहीं पता था कि सीएम रोहतक से निकल कर आएंगे और अब एमपी भी जो है अब करनाल के जो सीएम रहे उनको बना दिया जाता है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं खटास खटास है।
देखिए, कोई भी व्यक्ति है, कुलवंत जी आप तो मेरे से भी पुराने हैं पत्रकारिता के क्षेत्र में, तारीफ सबको अच्छी लगती है और सबको वक्त के साथ साथ कुछ चाहिए भी है, चाहे वो कोई भी हो।
हम्म।
आप सोचिए कि एक बंदा जो दरियां बिछा रहा है, एक बंदा जो हर एक का स्वागत कर रहा है, जेब से पैसे खर्च कर रहा है, अपना व्यापार, अपना काम, अपनी नौकरी छोड़कर एज ए वर्कर किसी भी पार्टी के लिए काम कर रहा है, उसको ये उम्मीद है कि एक दिन आएगा जब मुझे कुछ ना कुछ मिलेगा, कुछ ना कुछ पार्टी देगी।
हम्म।
मुंह पे कोई कुछ ना बोले, लेकिन दिल से सब लोग जानते हैं कि उसे कुछ ना कुछ चाहिए।
हम्म।
अगर उसकी वो चाहत समय रहते पूरी नहीं होगी, खासकर तब जब एक किसी को बाहर से लाकर उठाकर बिठा दिया जाएगा उसके सर पर कि ले भैया तेरा कल से लीडर ये, तूने इसके लिए चुनाव की कैंपेनिंग करनी है, मुझे लगता है कि उसका मन टूटता है। जो ये सवाल बार बार उठ रहे हैं कि सात कांग्रेसियों को बीजेपी ने टिकट दिया, ये बीजेपी के ऊपर भी सवाल खड़े करते हैं। पूरे देश के अंदर बीजेपी ने अभी तक लगभग 110 ऐसे लोगों को टिकट दिया है जो हाल फिलहाल में बीजेपी में शामिल है, जो पहले वाले हैं वो अलग हैं। 110 लोगों को तो आप सोचकर देखिए कि लगभग 400 के आसपास जो टिकटें हैं वो बीजेपी ने दी हैं।
हम्म।
उनके अंदर अगर आपको 100-110 बंदों को इंपोर्ट कर कर लाना पड़े तो सवाल तो उठेंगे कि क्या नरेंद्र मोदी और अमित शाह की बीजेपी में क्या वो लीडर पैदा हुए नहीं या होने नहीं दिए गए, क्योंकि जो बाहर से आएगा वो जल्दी कुछ मांग नहीं सकता, जो अंदर बैठा है वो तो कभी भी मांग सकता है। तो आप सोचिए, और मैं आपको बता रहा हूँ, आने वाला टाइम सुन लीजिए कुलवंत जी, आज मैं बोल रहा हूँ, उस दिन ये बाइट चलाना जिस दिन हवा और फिजा बदलेगी, जितने ही लीडर कांग्रेस से बीजेपी में गए सब कांग्रेस में वापस आएंगे। शाम को बयान आएगा हम अपने घर वापस आ गए हैं, और बीजेपी के पास कोई बड़ा लीडर नहीं होगा, क्योंकि बीजेपी ने किसी को लीडर बनने नहीं दिया।
बनने नहीं दिया। अभी 400 पार की एक बात चल रही है, आपको क्या लगता है कि राम मंदिर जो बनाया है और उसके बाद धारा 370, तीन तलाक और भी कितने मुद्दे हैं, ये इफेक्ट करेंगे, लोगों के समझ में आएंगे और 400 पार का जो नारा है वो सार्थक हो पाएगा?
देखिए, 400 पार का नारा अगर इस वजह से है कि हमने राम मंदिर बना दिया तो फिर तो मैं ये समझता हूँ कि वो एक राजनीतिक फैसला था। उसकी ज़रूरत देश की जनता को नहीं थी, हिंदुओं को नहीं थी, उसकी ज़रूरत एक पार्टी को थी ताकि हम 400 पार का नारा ला सकें। राम सबके दिल में बसे हैं, सबके मन में बसे हैं, मेरे मन में बसे हैं, आपके मन में बसे हैं। गुरबाणी में तो राम का जिक्र पता नहीं, मैंने आज आप मेरा यूट्यूब खोल कर देखिए, मैंने एक चला रखा था ये गुरबानी की, राम राम करता सब जग पे राम ना पाया जाए, आज सुन रहा था मैं। राम की ज़रूरत सबको है, लेकिन मुझे लगता है कि भगवान राम का इस्तेमाल राजनीति के लिए करना, इस तरह के बयान देना, यानी स्टेज पर खड़े होकर एक बड़े नेता को शोभा नहीं देता कि वो देखो वो आपसे आपके राम को छीनना चाहते हैं। मैंने तो ऐसा कोई बयान किसी की तरफ से सुना नहीं। आपने 370 की बात की, 370 हट गई, 370 हटने के बाद जितने लोगों ने वहाँ पे प्लॉट ली कितनों को तो गोली मार दी, जो लोग बिहार से यूपी से काम करने गए उनको गोली मार दी। जो वहाँ पर मेन मुद्दा था कश्मीरी पंडितों का, कश्मीरी पंडितों को आज तक वहाँ पर मकान नहीं मिल पाए। कश्मीरी पंडितों ने नौ सरकारी नौकरी पर जाना छोड़ दिया था। जब टारगेट किलिंग शुरू हुई तो सरकार ने वहाँ पर कह दिया कि अगर आप नौकरी पर नहीं आएंगे आपको बर्खास्त कर दिया जाएगा। मुद्दा एक्चुअल में वो है कुलवंत जी, खबर वो नहीं है जो दिखाई जाती है, खबर वो है जो छुपाई जाती है। हमारे नेशनल मीडिया में सिर्फ वो दिखाया जाता है जो ऊपर से कहा जा रहा है। आज की तारीख में काफ़ी बार ये चीज़ें सामने आई हैं, लेकिन मुझे लगता है कि खबर वो नहीं है जो दिखाई जाती है, खबर वो है जो छुपाई जाती है। आपने तीन, तीन तलाक की बात की, जाहिर तौर पर मुस्लिमों ने, मुस्लिम महिलाओं ने, जिनके लिए ये बड़ा मुद्दा था, उनको इस बात से राहत मिली है। और राजनीति के अंदर ये होना भी चाहिए कि आप कुछ अच्छा करें, आपको उसके लिए वोट मांगने का अधिकार है। लेकिन उसके साथ साथ ये भी एक बड़ा मुद्दा है कि आपने 2 करोड़ रोजगार दिए। उसके साथ साथ ये भी एक मुद्दा है कि जो राजनीतिक द्वेष से ईडी के छापे पड़ रहे हैं, जो अरविंद केजरीवाल, हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया जा रहा है, मैं उनका बचाव नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये भी तो कह रहा हूँ ना कि ये सब कुछ बीजेपी के नेताओं के साथ क्यों नहीं होता। तो लोगों के मन में अगर पैरेलली ये चल रहा है कि 370 एक मुद्दा है, आप बताइए 370 का जो मुद्दा है वो जम्मू कश्मीर में वोटिंग होगी पता लग जाएगा। यूपी में तो बहुत बड़ा मुद्दा होना चाहिए था, ये यूपी में वोटिंग क्यों घट रही है? और जब भी मैं आज पढ़ रहा था एनालिसिस, जो बड़े-बड़े पॉलिटिकल एडिटर्स हैं उन्होंने जो लिखा है, वो कह रहे हैं कि अगर पॉलिटिकल जो वोटिंग है वो कम होती है तो इसका मतलब सत्ता पक्ष से कहीं ना कहीं वोटर नाराज़ है। 400 पार का नारा जहां तक आपने कहा वो वैसे ही है जैसे हरियाणा में 75 पार का था।
हम्म, चलिए, मनो इफेक्ट इफेक्ट डिमांड के
वो साइकोलॉजिकल एक इफेक्ट बनाने की कोशिश की गई है, प्रेशर बनाने की कोशिश की गई, 400 मांगेंगे 300 तो मिल ही जाएंगे। अगर 400 की बात थी, अगर बीजेपी चाहती है कि उनकी 400 पार सीटें आए, मैं ऐसा समझता हूं कि ये इंदिरा गांधी के दौर में मुमकिन था, आज के दौर में ये मुमकिन इसलिए नहीं है क्योंकि 10 साल सरकार को हो चुके हैं, एंटी इनकम्बेंसी का माहौल है। आज की तारीख में आप देखिए कि यूट्यूब पे नरेंद्र मोदी जी के चैनल पे आप कमेंट नहीं कर सकते, लाइक नहीं कर सकते, लाइक नहीं कर सकते क्योंकि लाइक और डिसलाइक का ऑप्शन हटा दिया गया है।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, करनाल पे वापस लौटता हूँ मैं।
मनोज वधवा की बात कर रहे हैं, ईडी का छापा उनके यहाँ पड़ा तो वो बीजेपी में शामिल हुए। अभी बात यह आई थी वो कांग्रेस में शामिल होंगे और यहाँ से विधायक का चुनाव लड़ सकते हैं। बीजेपी उन्होंने छोड़ी, फिर ईडी आई।
हम्म।
अभी मनोज वधवा से आपकी बात हुई, उनके दिमाग में क्या चल रहा है और ये ईडी वीडी वाला जो सीन चल रहा है इसको लेकर क्या मन?
देखिए, मनोज वधवा जी ने 2018 में मेयर का चुनाव लड़ा आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे। आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे जब उन्होंने चुनाव लड़ा तो उनके पास एक बहुत बड़ा मुद्दा था उनके भाई की मौत का, जो नोटबंदी के दौरान हुआ था। उनके भाई की यानी कि निधन हो गया था और हम काफ़ी टाइम तक उनके परिवार के साथ रहे। फिर उन्होंने चुनाव लड़ा, उन्होंने बीजेपी के ऊपर, इवन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के ऊपर पर्सनल अटैक किए और ये कहा कि उनकी वजह से उनके भाई की मौत हुई है। करनाल के लोगों ने उस मुद्दे को समझा, एक सिंपैथी थी। कांग्रेस ने, आम आदमी पार्टी ने अपना कैंडिडेट खड़ा नहीं किया, सबने उनको समर्थन दिया। लगभग साढ़े नौ हज़ार वोट से वो हार गए थे। एकाएक वो बीजेपी में चले जाते हैं, मुख्यमंत्री जी के साथ गले मिलते हैं। उसके बाद उनकी घरौंडा में एक ज़मीन थी, वो एक्वायर हो जाती है, क्योंकि पॉलिटिकल रिलेशन तो बन ही गया था। हालांकि मेरी नॉलेज में ये है, जो मुझे अंदर की बात पता है कि मुख्यमंत्री जी शायद चाहते नहीं थे कि वो बीजेपी में आए, लेकिन बीजेपी के नेताओं ने कहा कि नहीं बाबूजी, अगर वो आते हैं तो पार्टी मजबूत होगी और हमारा एक ही कॉम्पिटिटर था वो भी ख़त्म हो जाएगा, तो उसके बाद आगे का रास्ता आसान हो जाएगा। मुख्यमंत्री जी के बारे में कहा जाता है कि वो इन चीज़ों को बड़े दिल से मानते हैं, तो उन्होंने उनको ज्वाइनिंग दे दी। उसके बाद उनकी ज़मीन एक्वायर हुई, काफ़ी अच्छा पैसा उन्हें ज़मीन से मिला। उनके ऊपर कुछ कर्जा था, शायद बैंकरप्ट भी होने वाले थे उस टाइम, ऐसी बीजेपी के लोग बातें किया करते थे, वो भी कर्जा ख़त्म हुआ। उसके बाद उन्होंने माइनिंग का काम शुरू कर दिया, उनको सिक्योरिटी भी मिल गई। ये सारा कुछ होने के बाद बीजेपी छोड़ने का कोई औचित्य, कोई कारण उनके पास था नहीं। फिर भी वो चुनाव लड़ने के इच्छुक थे। उन्होंने मुझे आज से एक डेढ़ साल पहले एक इंटरव्यू भी दिया था, उन्होंने कहा था कि मैं चुनाव लड़ना चाहता हूँ, तब भी थोड़ा सा प्रेशर उनके ऊपर आ गया था। इस बार फिर ऐसा हुआ, उन्होंने चुनाव लड़ने की इच्छा शायद जताई होगी, रास्ता मिला नहीं, सबको लगा कि फिर किसी को टिकट मिल गया तो वो कांग्रेस के संपर्क में आ गए। जो मेरे को जानकारी मिली कि वो कांग्रेस को ज्वाइन भी करने वाले थे, लेकिन ऊपर से शर्त रख दी कि आप पहले बीजेपी छोड़ो। यहाँ मैं मनोज वधवा जी की यानी कि राजनीतिक भूल कहूँगा इसे कि उन्होंने यानी कि ऊपर से शायद वो कमिटमेंट उन्हें मिल नहीं पाया और भूपेंद्र सिंह हुड्डा से उनकी मुलाकात हुई, कुरुक्षेत्रा में एक कांग्रेस के नेता है, उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा से उनकी मुलाकात करवाई और कांग्रेस में वो जा नहीं पाए, बीजेपी उन्होंने छोड़ दी। मुख्यमंत्री जी का बयान आपने सुन ही लिया था, उसके बाद ईडी ने उनके बेटे को और उनको फिर से नोटिस दे दिया। अब आज की तारीख में वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर जो मुझे पता है, जो मेरे को जानकारी मिली है लोगों से जो उनके आसपास रहते हैं, कि वो चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन अब ईडी वाले केस में उनके साथ साथ उनके बेटे को भी नोटिस कर दिया, तो कहीं ना कहीं उनको भी प्रेशर में लेकर अब चुनाव लड़ने से फ़िलहाल तो रोक दिया है। आगे फिर तीन महीने बाद विधानसभा के चुनाव है तो शायद वो अपनी किस्मत आजमाएंगे, किस पार्टी से आजमाते हैं या आज़ाद आजमाते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये कहूँगा कि ये सही समय नहीं था उनके लिए। तीन महीने के लिए वो विधायक जो बनना चाहते थे या उनकी अगर इच्छा रही होगी जो चुनाव लड़ना चाहते थे, मुझे लगता है कि वो उनकी राजनीतिक भूल रही। अभी it was not a right time कि वो बीजेपी को क्विट करते।
अच्छा, मुख्यमंत्री का आपने भाषण सुना होगा, जब जब संजय भाटिया उनके साथ होते हैं, मुख्यमंत्री एक इशारा जरूर करते हैं, पूर्व मुख्यमंत्री, अभी मुख्यमंत्री मुंह पे चढ़ा हुआ है,
मैं भी बोल देता हूँ कई बार।
संजय भाटिया को साथ लेकर उनका हाथ खड़ा कर देते कि त्याग की मूर्ति है संजय भाटिया है, और इन्होंने जो है साढ़े छः लाख वोट से जीते और उसके बाद जो है सीट छोड़ दी, हंसी खुशी जो है इन्होंने अब मेरे समर्थन भी करते हैं, मेरी बात भी करते हैं।
हम्म।
वो उनका पॉलिटिकल अंदर था। पब्लिक इसमें क्या है, मतलब नायब सिंह सैनी को आ, सीट देकर खुद यहीं से विधानसभा चुनाव लड़वा रहे हैं, उसके बाद खुद यहाँ से लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म।
तीसरी बात है, संजय भाटिया जी को बार बार वो आगे लेकर आ रहे हैं, हालांकि वो गाँव में लेके नहीं जाते, गाँव में उनका पूरा विरोध है।
संजय भाटिया जी तो काम ही यूपी में कर रहे हैं इस टाइम।
नहीं, यूपी में काम कर रहे हैं, लेकिन पानीपत जब जनसभा होती है तो पानीपत में जरूर अपनी प्रेजेंस।
जी, आते
तो बड़ी बात यह है कि इन सारे जो पॉलिटिकल ये मैटर हुआ है, बीजेपी को फ़ायदा होने जा रहा है, इसमें आम पब्लिक का क्या फ़ायदा है? नायब सिंह सैनी करनाल से चुनाव लड़ रहे हैं, सैनी समाज के मेरे ख्याल वोट कम है यहाँ पर, बत्तीस सौ के चुनाव जीत जाएंगे।
बत्तीस सौ के आसपास,
और दूसरा इसमें पब्लिक का क्या फ़ायदा होगा?
देखिए, करनाल को ना हर पार्टी पॉलिटिकल टूरिज्म डिस्ट्रिक्ट मानती है, सीट मानती है। मैं भी ऐसा मानने लग गया हूँ। देखिए, संजय भाटिया जी से करनाल के लोग बहुत खुश नहीं थे। मैं करनाल की बात कर रहा हूँ, पानीपत का मुझे नहीं पता, वो पानीपत के हो सकता है वहाँ पे उनकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो, क्योंकि लोगों के बीच में ना एक मैसेज था, जैसे उन्होंने कई बार वादा किया कि मैं हर हफ्ते करनाल आया करूँगा, दरबार लगाया करूँगा, ना वो दरबार लगे ना वो आए, कभी कभी आते थे, मिलते थे, हमसे भी बातचीत होती थी, हम भी उनको कहते थे। फिर उनकी कई बार चुनावों में ड्यूटी लग जानी, कभी कहीं ड्यूटी लग जानी। तो मैं ऐसा समझता हूँ कि जो ये, यानी अगर संजय भाटिया जी खुद भी चुनाव लड़ रहे होते करनाल से, तो स्थिति मैं नहीं मानता कि बहुत बेहतर होती, मनोहर लाल खट्टर जी से बेहतर होती। और जहाँ तक बात है नायब सिंह सैनी जी की, देखिए अब वो क्योंकि तीन महीने का टाइम रह गया है, तीन महीने अगर जब यानी कि चार जून को रिज़ल्ट आएंगे, उसके बाद जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, अक्टूबर में फिर चुनाव होंगे। तो तीन चार महीने में मैं ऐसा नहीं समझता कि कोई बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी। अगर पब्लिक इसलिए वोट दे दे कि ठीक है नायब सिंह सैनी जी चार महीने सीएम रहेंगे, जो छोटे मोटे काम रहते हैं वो हो जाएंगे। बाकी आज की तारीख में मैं चुनाव को टफ मानता हूँ। अगर कांग्रेस के लीडर ढंग से कॉन्टेस्ट करें, जो अभी तक कंटेस्ट ढंग से करते हुए मुझे तो नहीं दिखाई दे रहे, अगर ढंग से कॉन्टेस्ट करेंगे तो नायब सिंह सैनी जी के लिए मुश्किल भी खड़ी हो सकती है। अगर नहीं करेंगे तो फिर देखिए जहाँ की हवा चलेगी पब्लिक तो उधर चली जाएगी। नायब सिंह सैनी जी हो सकता है चुनाव जीत भी जाए, क्योंकि सिर्फ सैनी वोट की बात नहीं है, बीजेपी का एक कोर वोटर भी है, बीजेपी को चाहने वाले लोग भी हैं, न्यूट्रल वोट भी है। न्यूट्रल वोट ये सोचता है कि ठीक है अगर मैं वोट देना ही चाहता हूँ तो वो प्लस माइनस तो करेगा कि मैं किसको वोट दूँ, क्योंकि दोबारा चुनाव अभी होने हैं। ये चुनाव के बाद पाँच साल बाद मौका नहीं है, विधायक के चुनाव तो फिर है तीन महीने बाद।
बिल्कुल, लास्ट सवाल आपसे और करूँगा, टाइम काफ़ी हो गया। बड़ी बात यह है कि अभी आज की डेट में जब हम लोग इंटरव्यू कर रहे हैं और जब डिस्प्ले हो रहा है, चल रहा है, करनाल का युद्ध जो है आपकी नज़र में कौन सी पार्टी जो है अभी तक भारी पड़ती नज़र आ रही है?
मैंने इस बात का जवाब आपको सबसे पहले दिया था कि अभी एक्चुअल में चुनाव का माहौल बना नहीं है। देखिए, दिव्यांशु बुद्धि राजा जहाँ जाते हैं उनकी वहाँ पर भी भीड़ दिखती है, खट्टर साहब जहाँ जाते हैं उनकी भी शहर में तो भीड़ दिखती है,
हम्म, हम्म,
जहाँ पर बीएसपी के कैंडिडेट जाते हैं भीड़ वहाँ भी जुटती है, मराठा वीरेंद्र वर्मा जहाँ जाते हैं भीड़ वहाँ भी जुटती है, और देवेंद्र कादियान जी ने तो अभी करनाल में इस लेवल का कोई प्रोग्राम किया नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि जो टक्कर है, अभी ये भी बताना मुश्किल है कि टक्कर है किस किस में। कुलवंत जी, उसका मैटर ये है कि जो मराठा वीरेंद्र वर्मा है उनके साथ ना एक अग्रेसिव जो रोड बिरादरी है वो अग्रेसिव होकर लगी हुई है। उनका दावा है कि मेरे साथ जाट वोटर भी आएंगे, उनका दावा है कि गांव की वोटिंग मेरे पक्ष में काफ़ी होनी है। हालांकि उनके मैं प्रोग्राम देख रहा हूँ, वॉच कर रहा हूँ पास से, तो अभी ना माहौल नहीं बना, माहौल बनेगा मुझे लगता है दस पंद्रह दिन, दस दिन लगेंगे अभी।
हम्म।
दस दिन बाद थोड़ी स्थिति क्लियर होगी कि कौन, क्योंकि करनाल शहर में कोई है ना अभी मेन कैंपेनिंग कर नहीं रहा, सभी का जोर गांव में है। बीजेपी को पता है हम गांव में कमज़ोर हैं, गांव का वोट चाहिए। कांग्रेस को पता है कि बीजेपी शहर में मजबूत है, हमें भी गांव का वोट चाहिए। मराठा वीरेंद्र वर्मा को भी पता है भी शहर का वोट या तो कांग्रेस को जाएगा या बीजेपी को जाएगा, वो भी गांव में लगे हुए हैं। बीएसपी से जो लड़ रहे हैं इंद्रजीत नवजोत, उनका सिख कम्युनिटी में कुछ असर है, उनको लग रहा है कि नहीं मैं भी शहर में ट्राई करने की जगह गांव के अंदर ट्राई करूँ, तो सब लोग अभी गांव में लगे हुए हैं। जो हवा बनेगी वो सही बनेगी करनाल और Panipat शहर से। Panipat की रिपोर्ट मैं आपसे ले लूँगा, करनाल की रिपोर्ट आप मुझसे ले लेना।
चलिए, उप्पल साहब हमारे साथ थे। मोटी मोटी बात हमने समझने की कोशिश की करनाल का सिनेरियो क्या है, कौन सी पार्टी कहाँ खड़ी है इस समय, तो बताया। आप इस इंटरव्यू को साथ के साथ शेयर जरूर करें और अपने कमेंट जो है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। VOICE OF PANIPAT के लिए प्रदीप पांचाल के साथ Kulwant Singh.